हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम cutwork और लेस के साथ नेक का एकदम नया और बेहद खूबसूरत डिज़ाइन बनाएंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम अपने इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना नेक कट करेंगे। नेक कट करने के लिए मैंने ये बुकरम ली है, जिसे मैंने ऐसे डबल फोल्ड करके रख लिया है। तो अब हम इस पर अपने नेक की मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले हम नेक की चौड़ाई को मार्क करेंगे। तो चौड़ाई मैं यहाँ पे तीन इंच मार्क कर रही हूँ। टोटल नेक की चौड़ाई हमारे पास छः इंच आ जाएगी। तो तीन इंच को हम ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो अब हमें नेक की गहराई को मार्क करना है। तो गहराई ऐसे इसकी मैं सीधे में मार्क करूँगी, लगभग चार इंच। तो चार इंच को भी हम ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो अब हम इसमें ना अपना राउंड नेक ड्रॉ करेंगे। तो आप पहले हल्का हल्का मार्क करके देख लीजिए, जो भी मार्किंग आपकी बिल्कुल परफेक्ट आ जाए उसे आप इस तरीके से डार्क कर लीजिए। तो ऐसे हमने अपना शॉर्ट राउंड नेक ड्रॉ कर लिया है। अब हमारे नेक के नीचे ना एक कट भी आएगा। जो कट है ना वो ऊपर से चौदह इंच नीचे आएगा। तो इस तरीके से इंची टेप को रखेंगे और नीचे की तरफ चौदह इंच को ऐसे मार्क कर लेंगे। तो ऐसे हमने कट की जो गहराई है ना उसे इस तरीके से मार्क कर लेना है। तो अब हमें कट की ना नीचे से चौड़ाई को भी मार्क कर लेना है। जो इसकी चौड़ाई है ना वो नीचे से लगभग ढाई इंच आएगी, यानी कि टोटल इसकी चौड़ाई हमारे पास पाँच इंच आ जाएगी। तो नीचे ढाई इंच को ना हम इस तरीके से मार्क कर लेंगे। तो अब हमें नेक से ना बाहर की तरफ एक्स्ट्रा बुकरम को ड्रॉ करना है। तो वो हम एक एक इंच ड्रॉ करेंगे इस तरीके से। ऊपर से हमारी इसकी जो चौड़ाई है ना नेक की वो चार इंच आ जाएगी, यानी कि टोटल आठ इंच आ जाएगी। और नीचे से हमने ढाई इंच मार्क किया है तो नीचे से पाँच इंच आ जाएगी। इस तरीके से ना हमें इसे बाहर की तरफ मार्क कर लेना है। तो अब हमारे नेक के नीचे जो कट आएगा ना उसकी चौड़ाई को हम यहाँ से मार्क कर लेते हैं। तो इसकी चौड़ाई मैं यहाँ पे एक इंच मार्क कर रही हूँ। टोटल कट की चौड़ाई हमारे पास दो इंच आ जाएगी यहाँ से। अब हमने ऊपर की तरफ अगर एक इंच रखा है तो नीचे की तरफ हम आधा इंच लेंगे। इस तरीके से हमने यहाँ पे आधा इंच को मार्क कर लेना है। अब हम ये वाले मार्क को ना नीचे वाले मार्क से ऐसे मिला देंगे। तो अब हमें इस कट में ना cutwork ड्रॉ करना है। तो जो पहला cutwork है ना वो हमारा यहाँ से ना ऊपर से साढ़े तीन इंच का आएगा, ठीक है। पहला cutwork हमारा यहाँ से यहाँ तक रह जाएगा और दूसरा cutwork भी हमारा साढ़े तीन इंच का आएगा, यानी कि सात इंच पे। और तीसरा जो cutwork है वो सिर्फ तीन इंच का ही रह जाएगा। तो अब हम यहाँ से ना cutwork ड्रॉ कर लेते हैं। इस तरीके से आप हल्के हाथों से ना cutwork की शेप को ड्रॉ कर लीजिए। तो ऐसे हमारा ये एक cutwork ड्रॉ हो गया है। अब हमने दूसरा cutwork ऐसे ही ड्रॉ कर लेना है। तो ऐसे ही हम तीसरे वाला cutwork भी ड्रॉ कर लेंगे। तो नेक के नीचे cutwork के साथ कट हमारा कुछ ऐसे आ जाएगा। तो चलिए अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं। तो नीचे से ना हमें एक इंच की एक्स्ट्रा बुकरम को भी मार्क कर लेना है इस तरीके से। तो नीचे से हम एक्स्ट्रा बुकरम को ऐसे ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ से इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेंगे।
तो नेक हमारा ऐसे कट गया है और ये कुर्ती पे रेडी होने के बाद कुछ ऐसे आ जाएगा। तो अब हम सेम कुर्ती वाले फैब्रिक के ऊपर इसे पेस्ट कर लेते हैं। तो ऐसे इस नेक को ना मैंने सेम कुर्ती वाले फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है और इसको साइड से फोल्ड करते हुए ना मैंने प्रेस के साथ अच्छे से बिठा भी लिया है। तो अब हम ना इसके ये वाले किनारे पे ना ये वाली लेस को स्टिच कर लेंगे। तो नेक वाले पैटर्न को हम ऐसे सीधा करके रखेंगे और लेस को ना इसके नीचे इस तरीके से दबाते हुए, ऐसे दबाते हुए हमने यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए नेक के तीनों साइड पे हमने ये वाली लेस को ऐसे स्टिच कर लिया है। अब हमने cutwork के किनारे किनारे पे भी ये वाली लेस को स्टिच करना है। उससे पहले ना हम cutwork के किनारे किनारे पे मार्क कर लेंगे। तो ऐसे हमने cutwork के किनारे किनारे पे मार्क कर लिया है। अब हम यही वाली लेस को ना ये वाली मार्किंग के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे ना लेस की इस किनारी को दबाते हुए अपनी मार्किंग के ऊपर ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए cutwork पे भी हमने इस तरीके से लेस को स्टिच कर लिया है। अब हम इसे अपनी कुर्ती पे रख के पलट लेंगे। तो ये मेरी जाम कॉटन की कुर्ती है। कुर्ती को हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे और नेक को भी इसके ऊपर ना हम ऐसे उल्टा करके ही रखेंगे। सबसे पहले सेंटर में एक रफ स्टिच लगाएंगे, उसके बाद बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे पे सिलाई। तो ऐसे हमने बुकरम के किनारे किनारे पे सिलाई लगा ली है। अब हम ये बीच वाले फैब्रिक को कट कर लेंगे अपनी सिलाई के साथ लगभग एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए। तो cutwork के बीच में से भी हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को इस तरीके से ट्रिम कर लेंगे। तो ये देखिए हमने बीच से सारे एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लिया है। अब हम यहाँ पे छोटे छोटे कट्स भी लगा लेंगे।
तो ऐसे हमारे इस नेक में कट भी लग चुके हैं। अब हम इसे पलट लेते हैं कुर्ती की सीधी साइड की तरफ। तो नेक को ना हमने ऐसे कुर्ती की सीधी साइड की तरफ पलट लेना है और इसके जो कोने हैं ना वो बाहर की तरफ निकाल लेने हैं। तो नेक को ना हमने इस तरीके से कुर्ती की सीधी साइड की तरफ पलट लेना है और इसे ना यहाँ से प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है। यहाँ पे अभी कोई भी सिलाई हमें नहीं लगानी है। तो ऐसे हमने नेक को ना कुर्ती की सीधी साइड की तरफ पलट लिया है। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे ना इसके कट को बंद करना है। तो इसके कट को बंद करने के लिए ना मैंने सेम कुर्ती वाले फैब्रिक से ये एक पट्टी रेडी की है। ऊपर की तरफ सिलाई लगा के मैंने इसे पलट लिया है और इसके अंदर की तरफ मैंने पेपर पेस्टिंग भी लगा ली है। अब हम इस पट्टी को ना इस तरीके से ऐसे नीचे की तरफ रखेंगे कुर्ती के, ऐसे कट के बीच में, ऊपर से आधा ही छोड़ के रखेंगे। यहाँ से हम इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे ना किनारे की सिलाई लगा लेंगे। ये किनारे की सिलाई ना हम ऊपर से ही शुरू करेंगे। तो ऐसे हमने यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा ली है। अब हमने बाहर वाली सिलाई के ऊपर भी एक सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे हमने यहाँ पे किनारे की सिलाई भी लगा ली है और देखिए कितना खूबसूरत हमारा ये Neck design ऐसे बनके तैयार हुआ है। तो अब हम ये cutwork के बीच में ना यहाँ पे एक एक पर्ल पेस्ट कर देंगे फैब्रिक ग्लू के साथ। तो ये फैब्रिक ग्लू धोने से भी नहीं उतरती, आप बिना टेंशन से इसके साथ पर्ल पेस्ट कर सकते हो। अगर आप चाहो तो यहाँ पे बटन भी स्टिच कर सकते हो। मैं यहाँ पे पर्ल पेस्ट कर रही हूँ। तो अभी मैं आपको पर्ल पेस्ट करके और अपनी पूरी कुर्ती रेडी करके दिखाती हूँ। तो रेडी होने के बाद हमारा एक खूबसूरत Neck design कुछ ऐसे आ जाएगा। तो आप भी ये वाला Neck design अपनी कुर्ती पे ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.